सरसो के तेल में इसे मिलाकर लगा ले सफिद बाल हो जाएंगे जड़ से काले जाने बनाने का और लगाने का सही तरीका जाने के लिए वीडियो को अन तक जरूर देखें दोस्तो अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें कि आप उन्हें काला बनाना चाहती है तो सरसों के तेल से मसाज करना शुरू कर दें यहीं नहीं सरसों के तेल में अगर मेहदी डाल कर लगाया जाये तो बाले ना सिर्फ मजबूत बनेंगे बल्कि वह जड़ से काले भी हो जाएंगे इस वीडियो में बताएंगे बालों के तेल किस तरह बनाया जाता है और यह ऐसे बालों में लगाया जाता है बालों के लिए सरसों के तेल के फैदे आयल मसाज को बालों के लिए अच्छा माना जाता है और यह अगर सरसों का तेल हो तो फिर कहने की क्या बात है हफते में दो दीन भी अगर सरसों के तेल से बालों से भी बालों को मजबूती मिलती है ऐसे बनाए बालों को कला करने वाला या तेल दोस्तों इसके लिए सामगरी आपको सरसो का तेल लेना है तीन टेवल स्पूर हिना पौडर या पत्ती लेना है तेल को बनाने की विधी गैस पर एक लोहे की कढ़ाई चढ़ाए और उसमें सर कर दे तेल वाले कढ़ाई को एक घंटे के लिए धब कर रखते फिर जब तेल ठंडा हो जाए तब उसे चान कर एक सिसी में भर ले आपका सरसो का तेल तयार है कितने बार लगाए यह तेल पूरे एक मेहने तक के लिए परियोग क्या जा सकता है इस तेल को हफते में कम सकम दो-तीन बार यूज करना जो लोग रोज लगाते हैं वह भी इसे लगा सकते हैं किस तरह लगाना है यह तेल सरसों और हिना कि तेल को अपने बालों की जड़ो में लगाए तेल लगा देल वक्त अपने बालों को छोटे चोटे हिस्सों में बांट ले और फिर रुई की मद के सफेद बाल काले होने सुरूर जाएंगे तो दोस्तो統 यत कारी आपको पसंद आया थे विडियो को जादा से ज्यादा शेयर करें वीडियो को लाइक करें साथ यह मारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ